नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Prime Debate में। मैं रविंद्र सिंह आपके साथ, और आज Prime Debate का मुद्दा सदन में राम सियासी संग्राम। दरअसल विधानसभा में आज कार्यवाही के दूसरे दिन भगवान श्री राम के नारे गूंजे। बीजेपी और कांग्रेस में इसको लेकर नोकझोंक हो गई। बीजेपी विधायक अनीता भदेल ने कांग्रेस पर तुष्टिकरण के आरोप लगाए। अनीता भदेल ने कहा, 500 साल के इंतजार के बाद 22 जनवरी को ayodhya में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई, लेकिन कांग्रेस ने तो निमंत्रण पत्र ही ठुकरा दिया। भदेल ने यह भी कहा कि कांग्रेस के सदस्य राम का नाम नहीं लेना चाहते और ना ही सुनना चाहते। नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने इस पर जवाब देते हुए कहा, कल से पहले क्या भगवान राम नहीं थे? इसी मुद्दे पर करते हैं चर्चा। पहले एक छोटी सी रिपोर्ट दिखाते हैं आपको।
राम के नाम पर विधानसभा में हंगामा, सदन में पक्ष विपक्ष में तीखी नोकझोंक। अनीता भदेल बोली, राम के नाम से परहेज करती है कांग्रेस।
जय श्री राम नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, लेकिन कांग्रेस ने तो उस निमंत्रण पत्र को ही ठुकरा दिया जिस निमंत्रण पत्र में उनको बुलाया गया था।
नेता प्रतिपक्ष टीकाराम बोले, कल से पहले क्या भगवान राम नहीं थे?
मैं तो इतना ही पूछ रहा हूं, कल से पहले भगवान राम नहीं थे क्या?
सदन में राम, सियासी संग्राम।
चर्चा की शुरुआत करते हैं, हमारे खास मेहमानों का परिचय कराते हैं कि करके। सुमन शर्मा जी हैं, प्रवक्ता बीजेपी, बहुत बहुत स्वागत सुमन जी। राजकुमार शर्मा साहब है, प्रवक्ता कांग्रेस, आपका स्वागत। मेरे साथ डॉक्टर मिथिलेश जैमिनी जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, सर बहुत बहुत स्वागत। और नर्मदा शंकरपुरी जो कि महामंडलेश्वर निरंजनी अखाड़ा निवारू से ताल्लुक रखते हैं, बहुत बहुत स्वागत स्वामी जी, नर्मदा शंकरपुरा जी आपका। पहला सीधा सवाल राजकुमार शर्मा जी, मैं राजकुमार शर्मा से नहीं पूछ रहा हूं क्योंकि मुझे आप पर कोई शक सुबह नहीं है कि आपको राम के नाम से परहेज नहीं है। मेरा सवाल कांग्रेस से है। नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली का यह कहना कि क्या कल से पहले भगवान राम नहीं थे, क्या मतलब है? परहेज क्यों है कांग्रेस को? कल से पहले भगवान राम थे, लेकिन कल से पहले भगवान राम की मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई थी, भगवान राम अपने घर पर विराजमान नहीं हुए थे। कांग्रेस को समझ नहीं आ रहा है क्या?
कांग्रेस पार्टी को और कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं को, कांग्रेस में विचार रखने वाले तमाम लोगों को पता है प्रभु श्री राम कौन है। प्रभु श्री राम सबके हैं, पूरी दुनिया के हैं, पूरे देश के हैं, सभी पार्टियों के हैं।
टीकाराम जूली जी को बताइए जाकर,
लेकिन एक परंपरा चल पड़ी है कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि मंदिर उनके रहें, राम भी उनके रहें, और यह मुद्दा उनके हाथ से लगातार छिनता जा रहा है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के लोग बहुत ज्यादा बेचैन हैं, बहुत ज्यादा चिंतित हैं।
मंदिर आपके भी हैं, मंदिर सबके हैं, भगवान राम सबके हैं। बीजेपी का कार्यक्रम था आप बोल रहे हैं, अरे तो कार्यक्रम किसके लिए था? भगवान राम के लिए था। कार्यक्रम में गए क्यों नहीं?
पूरे देश ने देखा है रविंद्र जी, पूरी दुनिया ने देखा है कि जो बीजेपी को जिन्होंने पैदा किया, बड़ा किया, जो बीजेपी को संभालते हैं, भागवत जी कैसे खड़े थे पूरी दुनिया ने देखा है।
कार्यक्रम में गए क्यों नहीं?
वहां के मुख्यमंत्री जी कैसे खड़े थे, वहां के गवर्नर साहब कैसे खड़े थे और देश के प्रधानमंत्री जी किस भूमिका में थे। मैं उस चर्चा पे नहीं जाना चाहता। मैं इतना कहना चाहता हूं कि प्रभु श्री राम पे भारतीय जनता पार्टी राजनीति नहीं करे तो बेहतर होगा।
आप भगवान राम की मूर्ति देख रहे थे, भागवत जी को देख रहे थे?
और रविंद्र जी, Rajasthan में एक फोटो पिछले 10-12 घंटे से वायरल हो रही है।
अरे आपके नेता जाते तो हो सकता है उनको भी बुला लिया जाता।
Rajasthan सरकार के कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ वो प्रभु श्री राम की आरती जूते पहनकर अपनी पत्नी के साथ कर रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी राम जी को ऐसे मनाएगी क्या? ये कांग्रेस पार्टी उनसे पूछ रही है।
टीकाराम जूली जी के आप इस वक्तव्य को क्या कहेंगे कि राम क्या कल से पहले नहीं थे? इसका क्या मतलब हुआ, समझाइए जरा, हमारी बुद्धि कमजोर है इस मामले में।
रविंद्र जी, भारतीय जनता पार्टी जो शोर मचा रही है ना, टीकाराम जूली जी हमारे प्रतिपक्ष के नेता हैं विधानसभा के अंदर, टीकाराम जूली जी के दिमाग में, दिल में, शरीर में प्रभु श्री राम बसे हुए हैं और पूरी दुनिया में बसे हुए हैं।
जी
लेकिन भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि प्रभु श्री राम पर केवल हमारा ही कब्जा रहे और पूरी दुनिया जानती है कि 2024 का चुनाव वो टारगेट लेके चल रहे हैं।
राजकुमार जी, भगवान राम पर कोई कब्जा कर सकता है क्या? उनके नाम पर कोई कब्जा कर सकता है?
भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा ही शो कर रही है, भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा ही शो कर रही है, लेकिन उनका शो चलेगा नहीं, उनका शो चलेगा नहीं।
अरे मैं आपसे पूछ रहा हूं, अरे तो शो कर रही है तो हम और आप जब नहीं इस पर विश्वास कर रहे उनकी शोबाजी में, तो फिर आप ये काल्पनिक सवाल क्यों पूछ रहे हैं?
कल लाखों करोड़ों कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं के घरों में भी रोशनियां हुई है, दीपक जले, भगवान राम की आरती हुई है।
सुमन शर्मा जी भाई जवाब दीजिए, क्यों आप भगवान राम के नाम पर कब्जा करना चाह रहे हैं और टीकाराम जूली के रोम रोम में राम बसे हैं?
देखिए रविंद्र जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब कहते हैं ना कि जब विनाश आता है तो पहले विवेक मर जाता है। ये बिल्कुल कांग्रेस के साथ यही हो रहा है। राम को कोई कब्जा कर सकता है क्या? और जो टीकाराम जूली ने टिप्पणी की सदन में, कितनी अशोभनीय है या कितनी माने अज्ञानता की पराकाष्ठा है। एलओपी है, लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, पर उनको देखिए कि यही नहीं पता कि कल राम जी के साथ क्या हुआ ayodhya में। वो तो कह रहे कि कल से पहले राम थे ही नहीं क्या? मतलब कैसे बुद्धिहीन सवाल और जवाब उनकी तरफ से आए, बहुत शर्मनाक है। राम तो कन कन में है, राम गए कहाँ, राम तो सदैव रहे, लेकिन राम की प्राण प्रतिष्ठा कल हुई है, उनको यही नहीं पता। इनके सारे लीडर राम के इस आमंत्रण को अस्वीकार कर रहे हैं। वो ये समझ रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी उनको आमंत्रण भेज रहे हैं इसलिए नहीं लेना है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी से नफरत की आग इतने इनके सीने में जलती है कि उनका कोई भी अच्छा कार्य भी हो वो इनको बुरा लगता है। जबकि आमंत्रण नरेंद्र अपने प्रधानमंत्री की तरफ से भी नहीं आया था, आमंत्रण तो मंदिर की तरफ से आया था। मंदिर के निर्माण में जो लोग लगे थे, जो लोग एक
नहीं, बात आमंत्रण निमंत्रण की तो है ही सुमन जी, लेकिन आपकी नेत्री विधायक अनीता भदेल जी, वो सर्वश्रेष्ठ विधायक के भी उनको पुरस्कार मिल चुके हैं, वो राम का नाम ले रही हैं सदन में,
जी जी, तो राम का नाम लेना अपराध है क्या?
तुष्टिकरण के आरोप लगा रही है कांग्रेस पर।
मैं आपसे ही पूछ रही हूँ, मैं आपसे ही पूछ रही हूँ कि राम का नाम लेना अपराध है क्या सदन में?
राजकुमार जी से पूछिए ना, मेरे से क्यों पूछ रही है?
आपको यूके, मैं यूके के सदन का हवाला दूंगी कल का।
राजकुमार जी, अपराध है क्या?
रविंदर जी, यूके के सदन का हवाला दूंगी मैं कल।
राम का नाम लेना कोई अपराध नहीं है।
यूके के सदन में भी राम का नाम लिया गया, राम के भजन गाए गए, और भारत के सदन में नाम नहीं लिया जाएगा क्या?
प्रभु श्री राम का नाम कहीं भी लें, कौन मना कर रहा है? लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसको राजनीतिक एजेंडा बना के कर रही है, उस बात का विरोध है।
यही तो इतिहास को सुधारना था और उसी सुधार का कार्य कल से प्रारंभ हो गया। जो भारत की आत्मा है, जो भारत की आस्था है, जो भारत का स्वरूप है, वो अब दिखेगा।
जी
अब तक बहुत ज्यादा तमाशा हुआ, बहुत नाटक हुए, अब नहीं चलेगा।
राजकुमार शर्मा जी की बात सुन नहीं पाए। राजकुमार शर्मा जी, भगवान राम का नाम अगर सदन में लिया जाता है तो परहेज करनी चाहिए, परहेज करनी चाहिए क्या?
नहीं, प्रभु श्री राम का नाम हमेशा लेना, कौन मना करता आपको? चुनाव आते हैं क्यों प्रभु श्री राम याद आते हैं आपको? और जूते पहन के प्रभु श्री राम की पूजा होती है क्या? और प्रभु श्री राम के मंदिर में जाने के लिए आप अस्वस्थ हो जाते हो क्योंकि आपको वहां मान सम्मान का खतरा नजर आता है, तो आप अचानक अस्वस्थ हो जाते हो।
नहीं, आपको इसके लिए साधुवाद है कि आपको वो जूता नजर आया, इसके लिए तो साधुवाद है कि जूता पहन के राम की आरती नहीं होती है, परंतु राम पहले थे, कल ऐसा क्या हो गया?
आप ही के चैनल ने दिखाया था सबसे पहले कि लाल कृष्ण आडवाणी जी अस्वस्थ हुए, सर्दी बहुत तेज है, लेकिन परसों तो सर्दी भी नहीं थी, 22 तारीख को सर्दी नहीं थी, कल अचानक आपके चैनल पे दिखाया गया कि आडवाणी साहब नहीं पहुंचेंगे।
ये चर्चा समझ में आती है क्या?
ये जितने भी विद्वान पहुंचे हैं, जितने भी देश की हस्तियां पहुंची है, वो अपने आप को महसूस कर रही है।
नहीं, आपने एक सवाल और किया था रविंदर, इनसे ये भी मैं कहना चाहूंगी कि इन्होंने कहा कि भागवत जी खड़े थे, वहां सीएम साहब खड़े थे, और मोदी जी किस रूप में थे?
वहां सबको बाड़े में बंद कर दिया, वहां बाड़े में बंद कर दिया। लेकिन कोई बात नहीं, प्रभु श्री राम का मंदिर है, ayodhya के कण कण में राम बसे हुए हैं, पूरी दुनिया में राम बसे हुए हैं।
तो मोदी जी किस रूप में थे भाई? कल किस रूप में मोदी जी थे? पूरी दुनिया ने देखा उस रूप को और उस रूप को सराहा, और आपको आपत्ति हो रही कि मोदी जी कल किस रूप में नजर आए, वहां सीएम
मिथिलेश
आडवाणी साहब क्यों नहीं आए?
साहब खड़े।
जैमिनी जी, मैं थोड़ा सा
रविंद्र
अरे आडवाणी जी का
एक संदर्भ,
जी, मैं पूछना चाहता हूँ भारतीय जनता
स्वास्थ्य सही नहीं था, आडवाणी
मिथिलेश जैमिनी
पार्टी से,
जी का स्वास्थ्य सही नहीं था।
सर, मैं थोड़ा एक
आडवाणी साहब क्यों नहीं आए?
आडवाणी जी की ज्यादा चिंता आप लोगों को करने की जरूरत नहीं है।
संदर्भ जरा भूल रहा हूं। एक पता नहीं कहानी थी जिसमें यह कहा गया कि जो गुड़िया की जान
जिस आडवाणी जी ने राम रथ लेके राम यात्रा निकाले थे, उनको रोकने वाले आप
आडवाणी
थी वो कान
लोगों को बोलने का
साहब क्यों नहीं आए?
में थी, कान दबाओगे तो फिर जो दूसरा शरीर है उसको दर्द होने लगेगा।
अधिकार नहीं है। आडवाणी जी का स्वास्थ्य सही नहीं था, ये सारी दुनिया जानती है।
तो क्या बीजेपी को कांग्रेस की जान कहां है वो मिल गई है क्या? वो वक्त वक्त पे उसको दबाती रहती है क्या कमजोर नस को?
देखिए, निश्चित रूप से भाजपा उस मामले में भाग्यशाली निकली है कि जो 15% वोट का लोभ कांग्रेस का है वो उन्हें जाको प्रभु दुख दारुण देई बाकी मति पहले हर लेई, 15 के लोभ में ये 80 का विरोध करवा रहे हैं। आप देखिए जिस अंदाज में आमंत्रण ठुकराया और उसके बाद आज सदन में जिस तरीके से बोले हैं, चाहे गोविंद सिंह डोटासरा बोल रहे हैं आपका राम हमारा राम, यानी गोविंद का तो नाम ही राम का है, राम और गोविंद में कोई अंतर है क्या?
जी। हाँ हाँ
लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा कभी वसुंधरा जी पे बोल रहे हैं। आज वो उनके मन में वो एक कसक थी, वो दिल्ली रहे भी थे 3 दिन कि मैं लीडर ऑफ अपोजिशन बन जाऊं, वो पीड़ा आज उनकी जुबा पर आ गई, क्योंकि अशोक गहलोत आते नहीं है, सचिन पायलट आते नहीं, तो गोविंद सिंह डोटासरा ने सोचा कि इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा, अपन ही सबको कमांड कर लें और कांग्रेस में नंबर 1 बन जाएं।
हाँ हाँ
तो नंबर 1 की लड़ाई आज सदन में देखने को मिली कि गोविंद सिंह डोटासरा आपने आपको नंबर 1, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा ये भूल गए कि उनके नाम में भी राम बसे हैं, राम और गोविंद में कोई अंतर नहीं है। वो जिस अंदाज में बोले वो गलत था।
हाँ।
दूसरा, उन्होंने वसुंधरा राजे जी का मुद्दा उठाया, कहां बिठाते, अगर
बता दीजिए दर्शकों को क्या बोले, जरा बता दीजिए दर्शकों को आप क्या बोले गोविंद सिंह डोटासरा जी। एक तो उन्होंने ये भी कहा भगवान राम सबके हैं, क्या बीजेपी राम को लेकर आई है?
वो बोले कि आपका राम हमारा राम, देखिए भगवान राम तो सबके हैं, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा इस राम के बहाने कांग्रेस में स्थापित होना चाहते हैं।
क्या बोले गोविंद सिंह डोटासरा जी
वो चाहते हैं कि सचिन पायलट, अशोक गहलोत चले जाएं और 2028 की जंग में मैं सीएम का चेहरा बन जाऊं, क्योंकि वो बार बार, चाहे राजेंद्र राठौड़ जो फ्लोर मैनेजमेंट के तो उनको हरा दिया, तो उन्होंने कहा कि मोटे आप तेरे को विधानसभा तक नहीं आने दूंगा, तो
सदन में, क्या बोले एक बार बताइएगा गोविंद सिंह डोटासरा जी सदन में क्या बोले?
वो कहा कि आपका राम हमारा राम अलग है क्या? तो वो जो राम की व्याख्या जिस भाषा में बोले, जो उनका लहजा था, वो आप भूल गए। आचार्य प्रमोद कृष्ण कांग्रेसी वहां बैठे थे, आप भी जाते, कौन रोक रहा था? सुखबीर सिंह सक्खू जो मुख्यमंत्री है वो पहुंचे थे, आप क्यों नहीं पहुंचे? तो ये जवाब उनके पास नहीं है गोविंद सिंह डोटासरा के पास। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि कांग्रेस के नेता का कल ऑपरेशन हुआ और वो सबसे पहले राम उनको दिखे 12 बजे, तो उन्होंने जो ही दिन में आए तो उन्होंने कहा कि इससे बढ़िया मौका क्या होगा।
जी।
तो तमाम चीजें आज विरोध कर रहे थे कांग्रेसी। आप देखिए मुख्यमंत्री का वहां से काफिला निकल रहा था, 2 डिप्टी रुके, उन्होंने कहा कांग्रेसी हमारे खिलाफ कुछ नाराबाजी कर दें, तो किसी खड़े हुए पत्रकार ने कहा ये तो कुल ही 50 आदमी क्या विरोध करेंगे। तो कांग्रेस की हालत ये होती जा रही है राम के विरोध में चक्कर में चलते हुए। लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा इस अवसर को, जो मौका है, इसको भुनाना चाह रहे हैं कि कांग्रेस में उनका कब्जा हो जाए और सचिन पायलट, अशोक गहलोत हाशिए पर चले जाए और जाट मुख्यमंत्री का सपना जो जाट महासम्मेलन में उठा था उसको आज सदन में उन्होंने लॉन्च करने की कोशिश की, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष जिन्हें बनाया गया है जूली जी, वो
अरे तो टीकाराम जूली जी ये क्यों कह रहे लगे कि भाई क्या राम कल ही आए हैं? टीकाराम जूली फिर क्यों ये बयान दे रहे हैं?
देखिए देखिए टीकाराम जूली पहली बार नेता प्रतिपक्ष बने हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है, उनको जो भंवर जितेंद्र सिंह जो राहुल गांधी और गांधी परिवार के नजदीक है, उनकी जुबां पर वही शब्द आएंगे जो उनका आका खुश हो जाए। और उनका आका है भंवर जितेंद्र सिंह, और भंवर जितेंद्र सिंह कब खुश होंगे? जब राहुल गांधी की सुर में सुर मिलाओगे। तो टीकाराम जूली ने तो अपना धर्म निभाया, राजधर्म निभाया है। टीकाराम जूली का तो कोई दोष ही नहीं है, उसने तो वही भाषा बोली है जो राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, कांग्रेस बोल रही है।
ये भी सही इक्वेशन बन रही है, मतलब टीकाराम जूली जी भंवर जितेंद्र को खुश कर रहे हैं, राहुल खुश हो जाएं, डोटासरा साहब अपने लिए कर रहे हैं।
इसलिए टीकाराम जूली का कोई दोष नहीं है।
मैं नर्मदा
बिल्कुल, ये बिल्कुल वो अपनी जमीन तलाश रहे हैं, कांग्रेस में यही चल रहा है।
शंकरपुरी सर, महाराज जी आपसे जानना चाहूंगा, क्या राम के नाम पर राजनीति हो रही है या राजनीति के लिए राम का नाम लिया जा रहा है, और कितना सही है ये?
और देखिए सारे नौजवानों को वार रूम का प्रभार बनाया है।
जी बिल्कुल, मैं कल ayodhya में ही था और ayodhya के पूरे कार्यक्रम को देश और दुनिया ने देखा है।
जी।
और माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो भाव था कल उन्होंने प्रकट किया था, उससे नहीं लगता है कि ये कोई राजनीति का विषय हमारे बीच में रहा होगा।
हाँ।
प्रभु श्री राम जन जन के राम हैं। पूरी देश और दुनिया ने कल देखा है कि हमारे प्रभु श्री राम अपने स्थान पर विराजित हुए हैं। रही बात यह है कि राजनीति करने वाले अपने अपने स्तर पर जो राजनीति कर रहे हैं उसमें बीच में प्रभु श्री राम को लेकर के आते हैं। ऐसा मेरा मानना है कि राम को बीच में ला करके, जैसे अभी कहा जा रहा था कि प्रभु श्री राम के नाम पर जो बीजेपी है वो हर बार राम का नाम लेकर के अपना वोट जीत लेती है, लेकिन मेरे मत से ऐसा नहीं है कि प्रभु श्री राम के नाम पर आज तक बीजेपी ने कोई अपना मत बनाया होगा, क्योंकि राम हमारे जन जन के राम हैं और प्रभु श्री राम के ऊपर राजनीति करना ये तो मेरी दृष्टि से ठीक नहीं है।
नहीं, वो कह रहे हैं कि बीजेपी कब्जा कर रही है राम के नाम पर।
ये बिल्कुल गलत है। प्रभु श्री राम जन जन के राम हैं। और मैं आचार्य प्रमोद कृष्णन जी का नाम लिया, मैं भी उनके साथ में था ayodhya में। अभी 11, 12, 13 को बहुत बड़ा संत सम्मेलन हुआ था और कल हम सबने भव्यता दिव्यता प्रभु श्री राम के ayodhya की हम सब लोगों ने देखी थी। ऐसा कहीं मुझे नहीं लगता है कि राजनीति प्रभु श्री राम के बारे में की जा रही है। हाँ, कोई जमाना कोई समय रहा होगा कि जब
नहीं नर्मदा शंकरपुरी जी, आज विधानसभा में जब कार्यवाही चल रही थी, अनीता भदेल जी मुबारकबाद भगवान राम के भव्य मंदिर के बनने को लेकर दे रही थी।
जी जी
इस मुबारकबाद के दौरान हंगामा हो गया। नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ये कहने लगे कि क्या राम कल ही आए हैं।
यह संदर्भ नहीं समझ पाए हम।
नहीं देखिए, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। प्रभु श्री राम कल आए हैं।
क्या कल से पहले नहीं थे क्या वो?
प्रभु श्री राम जी, प्रभु श्री राम जन जन के राम हैं, सनातन के हैं। आप वो प्रभु अपने स्थान पर विराजित हुए हैं। कल से आप सबने देखा होगा कि एक नए युग की शुरुआत हुई है। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि प्रभु श्री राम को विराजित करने का एक सामान्य कार्य नहीं है, ये एक नए युग की शुरुआत है। और हम सब लोग मिल करके कल उन्होंने सबका आह्वान किया है और संत समाज ने एक स्वर में उस मत को स्वीकार किया है कि हम सब मिलकर के भारत को विश्व गुरु बनाएंगे।
नहीं, वो बात बिल्कुल वो सही बात है, एकजुटता दिखाई जानी चाहिए, लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि निमंत्रण
भारत जो है वो निर्देश करेगा पूरे का।
नहीं रविंद्र जी, एक बात कहना चाहूंगी इस पे मैं, अगर मुझे इजाजत दे तो।
इसलिए कांग्रेस ने स्वीकार नहीं किया या कांग्रेस को इस पूरे आयोजन पर इसलिए आपत्ति हो रही है कि कल जो तस्वीर सामने आई, राजकुमार शर्मा प्रवक्ता है कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन, उन्होंने भी कह दिया कि भाई सबको दिखाई नहीं दिया कि किस तरीके से वहां पर मोहन भागवत खड़े हुए थे, प्रधानमंत्री खड़े हुए थे, उनकी पार्टी के नेता को निमंत्रण अगर दिया जाता वो
रविंद्र जी
हाँ, देखिए,
स्वीकार करते तो वो तो फिर दर्शक दीर्घा में बैठे होते।
भगवान के मंदिर में खड़े थे और वहां कोई ऐसा विषय नहीं उठता है कि कौन कहाँ पर कैसे खड़ा हुआ था।
तो खड़े ही रहते हैं।
उनके चरणों में थे सभी मिलकर के। और जहां तक निमंत्रण की बात है, मैं बराबर इस कार्यक्रम के लिए बहुत दिनों से साक्षी हूँ।
जी
और निमंत्रण जिन्होंने ठुकराया, अभी बहन जी ने कहा ना कि जहाँ की मति पहले हर ले ही, तो उनको प्रभु श्री राम के निमंत्रण को ठुकराने की आवश्यकता नहीं थी।
हाँ,
और वहां कहीं ऐसा भी नहीं था कि आपको बहुत किसी ने आग्रह किया होगा। ये तो प्रभु श्री राम का काज है, उसमें निमंत्रण की आवश्यकता भी नहीं होती है। हम सबको अपने स्व विवेक से प्रभु श्री राम के चरणों में चले जाना चाहिए। अभी जो प्रतीक्षा कर रहे हैं कि प्रभु श्री राम का निमंत्रण आएगा तो हम राम के मंदिर में
राजकुमार शर्मा जी, राजकुमार शर्मा जी,
रविंद्र जी
जाएंगे।
राजकुमार शर्मा जी,
निमंत्रण
रविंद्र जी पूछेगा कि भारतीय जनता पार्टी के कैबिनेट मिनिस्टर जूते पहन के राम की आरती उतारते हैं, क्या वो सही
क्या
वैसे
है क्या हिंदू धर्म के हिसाब से?
बताइए,
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आपने कहाँ देखा है कि जूते पहन करके आरती उतार रहे हैं?
गुरुजी 12-13 घंटों
बताइए राजकुमार जी।
जी
से वायरल हो रहा है फोटो लगातार। राज्यवर्धन सिंह राठौड़ अपनी सह पत्नी राम जी की आरती उतार रहे हैं जूते पहन करके, और अच्छी क्वालिटी के जूते हैं।
अब जिनको कमियां ढूंढनी है वो कहीं से भी ढूंढ के निकाल लेते हैं।
मैं जवाब देती हूँ, मुझे अवसर दे तो।
अच्छाई में
सुमन जी आप जवाब दीजिए,
मोदी साहब कल बिना जूते के थे।
कमी ढूंढना बहुत सरल है।
मैं
बोले सुमन जी।
जी।
रविंद्र जी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जूते वाली बात बार बार ये कह रहे हैं, अच्छी बात है कि कोई अच्छी चीज़ पे इनकी नज़र गई, पर आजकल कट पेस्ट इतना ज़्यादा होता है कि राम जी की आरती उतार रहे थे या क्या कर रहे थे, वो विषय जानने का है, वो जब आएगा सामने तो उस पर बयान भी आएगा। लेकिन जूली जी की टिप्पणी पे मैं बोलना चाहती हूँ कि राम आ गए, यही वो लोग हैं, इनके लिए आश्चर्य है। राम पहले वाले राम और अब वाले राम के अंतर को समझना पड़ेगा। इन्होंने तो रामलला को हमेशा चाहा कि टेंट में रहे, ये वही लोग हैं जो राम के अस्तित्व को नहीं मानते हैं। इन्होंने हलफनामा दिया कोर्ट में कि राम तो है ही नहीं, राम तो काल्पनिक है। तो ये लोग राम के बारे में क्या जानते हैं, क्या बोलेंगे? इसलिए अविवेकपूर्ण बयान उनका था कि राम पहले थे। अरे आप लोगों ने तो कहा था कि राम है ही नहीं, तो राम पहले और राम बाद में का सवाल क्या है? आप तो राम को मानते ही नहीं हो, आपके सारे नेता, आपके सारे लोग यही तो राग अलापते रहे, तो फिर पहले आए बाद में आए, ये क्या है?
राजकुमार जी, मुझे यह बताइए कि जो आला कमान की तरफ से फैसला लिया गया कि निमंत्रण हम अस्वीकार करते हैं, जो ये कहा गया कि बीजेपी कब्जा करना चाह रही है, भगवान राम के नाम की श्रेय लेना चाह रही है, वही लाइन पकड़कर तमाम प्रवक्ता और तमाम नेता बैठ गए हैं और उसी पर कर रहे हैं।
इनके लिए तो राम है ही नहीं कुछ।
अंदर खाने से तो लगता होगा कि यहां गलती हो गई है, पश्चाताप कर लेना चाहिए, माफी मांग लेनी चाहिए भगवान राम से, क्योंकि जनता नाराज हो रही है कांग्रेस से।
रविंद्र जी, कांग्रेस पार्टी को भारतीय जनता पार्टी से माफी मांगने की आवश्यकता नहीं है, और
नहीं,
अरे मैं भगवान राम से बोल
प्रभु श्री
भारतीय जनता पार्टी से क्यों?
रहा हूं।
राम से तो हम हमेशा माफी मांग सकते हैं।
आप तो राम से माफी मांगिए, राम से माफी मांगिए, भारतीय जनता पार्टी कौन माफ करने?
प्रभु श्री राम हमारे हैं, प्रभु श्री राम पूरी दुनिया के हैं, पूरे देश के हैं।
तो फिर मानिए ना, फिर क्यों नहीं मानते हैं?
यहाँ कांग्रेस rajasthan में, हिंदुस्तान में यही तो है।
तो फिर क्यों नहीं मानते हैं?
भारतीय जनता पार्टी को गलतफहमी हो गई है कि प्रभु श्री राम केवल भारतीय जनता पार्टी के हैं।
अरे आप अपने लीडर को समझाइए कि माने वो राम है, भारत का आधार ही राम है, तो बिना आधार के आप लोग कैसे टिकोगे?
प्रभु श्री राम सबके कण कण में बसे हुए हैं, कण कण में बसे हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि कांग्रेस पार्टी प्रभु श्री राम से दूर रहे।
भारतीय जनता पार्टी मत लाओ, आपने बहुत बड़ी भूल की है जिसकी सजा और दंड आप लोगों को मिल रहा है और आगे भी मिलेगा।
कांग्रेस पार्टी के लाखों कार्यकर्ता कल वहां गए हैं, आज भी गए हैं और भविष्य में भी जाते रहेंगे। और भारतीय जनता पार्टी के या किसी ट्रस्ट के निमंत्रण की आवश्यकता नहीं है।
मैं तो यही कहूंगी कि अपने नेता को समझाइए कि वो माफी मांग लें तो सारा चीज ठीक हो सकता है, मेरे को ये विश्वास है।
हम तो सदैव जाते आए हैं, सदैव पूजा करते हैं, हमेशा पूजा करते हैं, हमेशा पूजा करते रहेंगे।
मिथिलेश जैमिनी सर, मैं आपको लाना चाहूंगा। 24 घंटे भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा को हुए हुए नहीं, 3 लाख से ज्यादा श्रद्धालु दर्शन कर चुके हैं, लाखों श्रद्धालु कतार में खड़े हुए हैं, भीड़ को संभालने के लिए वहां पर जबरदस्त रसाकशी करनी पड़ रही है पुलिस को और फोर्सेस को।
कहाँ पूजा करते हैं, राम का अस्तित्व पे ही सवाल उठाते हैं।
मैं आपसे समझना चाहूंगा मिथिलेश जी, क्या मास्टर स्ट्रोक कांग्रेस की तरफ से नहीं खेला जा सकता? अब जो हो गया वो हो गया, लेकिन कांग्रेस के तमाम दिग्गज नेता हाथ पकड़कर ayodhya चले जाएं एक दिन और भगवान राम के प्रभु के दर्शन कर ले, दिखाने के लिए नहीं बल्कि दर्शन करके, क्योंकि उन्होंने खुद कहा भी है ना कि हम वहां नहीं जाएंगे जब ये अगर ये निमंत्रण हमें सही तरीके से नहीं दिया, लेकिन हम जाएंगे, बाद में जाएंगे। क्या आपको लगता है ऐसा कांग्रेस की तरफ से किया जाना चाहिए और क्या वो करेंगे मिथिलेश जी? और पटाक्षेप हो इसका?
देखिए रविंद्र जी लिख रखा है, राम विरोध न उबरसी शरण विष्णु अज ईश।
हम्म
अगर आप राम का विरोध करते हैं तो आपका अपने आप ही पतन की राह खुल जाती है।
हम्म
अब कांग्रेस इसका सियासी मुद्दा समझे और वहां जाए तब तो कुछ मुद्दा बनेगा, नहीं ये 15% का इनका मोह कहीं ना कहीं इनको अलग थलग डाल रखा है।
हम्म
जहां तक संविधान की बात कर रहे हैं कि विधानसभा में बोल दिया गया, संविधान में जो मूल संविधान की प्रतिलिपि है उसमें भगवान राम का पूरा परिवार और की चित्र है, और भगवान राम, लक्ष्मण, सीता, और जब विपरीत परिस्थितियां आती है, जो इमरजेंसी अलर्ट है, वहां हनुमान जी का चित्र है। यानी भारत के संविधान की मूल आत्मा जो डॉक्टर BR Ambedkar ji ने रचित किया है, उसमें भी भगवान राम रमे हुए हैं। जिस संविधान की कांग्रेस बार बार कसम खाती है, फिर किस मुंह से आज ये चाहे विधानसभा में बोलते हैं डोटासरा जी जिस अंदाज में भगवान राम का मखौल उड़ाते हैं, या जिस अंदाज में जूली जी कहते हैं आज आ गए, अरे भैया वैदिक और सनातन संस्कृति में जब तक प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती तब तक उसकी पूजना नहीं होती है, ये लिखा हुआ है, ये सब जानते हैं। लेकिन कांग्रेस में दिक्कत क्या है कि आला कमान खुश हो, वो तीन लोगों को खुश करने के लिए पूरी कांग्रेस का सत्यानाश हो रहा है।
तो आपको लगता है क्या मतलब जो कहा गया कि हम भगवान राम के दर्शन करने के लिए जाएंगे, प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को नहीं जाएंगे लेकिन बाद में जाएंगे, आपको नहीं लगता?
कोई प्रियंका गांधी को खुश करने में लगा है, माँ बेटे बेटी।
आपको लगता है कि जाएंगे ही नहीं?
देखिए, मुझे लगता नहीं कि जाएंगे या नहीं जाएंगे, तो ये जाने। अब माहौल चले गया। राजनीति में क्या होता है, एक टेम्परामेंट होता है।
Okay, timing timing.
जिस तरीके से 11 दिन उपवास रख के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस अंदाज में सनातन धर्म जो त्रेता युग का था उसको साकार करके दिखाया और युवा पीढ़ी को बताया कि हम कितने संस्कारवान हैं।
Narmada sir, Narmada Shankarpuri sir, मैं महाराज मैं आपसे एक आखिर में चाहूंगा, राजनीतिक दलों को देश के और देश की जनता को जरा बताइए, क्योंकि एक बहस ये छिड़ रही है कि 2024 के चुनाव में भगवान राम का मुद्दा रहेगा।
जी।
आप राजनीतिक दलों से, लोगों से, बीजेपी कांग्रेस से नहीं, राजनीतिक दलों और लोगों से क्या कहना चाहेंगे, आह्वान करना चाहेंगे?
जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारे प्रभु श्री राम जन जन के राम हैं और 2024 का मुद्दा प्रभु श्री राम को लेकर के और चुनाव जीतेंगे, मैं नहीं समझता कि ये वक्तव्य उचित है, क्योंकि कल हमने जो ayodhya का जो माहौल देखा था और वहाँ की जो पूरी रचना का, क्योंकि मैं साक्षी हूँ कल का, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग थे जो विचारधाराएं जिनकी अलग थी, लेकिन उन सबका कहना एक ही था कि सदियों की हमारी भावना है वो आज।
जी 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 जी, जाहिर तौर पर यही तो खूबी है। बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा आपकी इन्हीं पंक्तियों के साथ कि तमाम विचारधारा अलग अलग आप रखते हो, लेकिन भगवान राम के दर पर तो एक मंच पर नजर आना चाहिए और इस नाम पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, खत्म किया जाना चाहिए और अपनी राजनीति चलाने के लिए गैर जरूरी बयान भी नहीं देने चाहिए, चाहे सड़क पर दें या सदन में। फिलहाल Prime Debate में आज इतना ही।